गुरु की साजी नमाजी ममता माई परम प्यार से बोलिए Dhan Nirankar ji. आओ संत महात्माओं, इस दुनिया का सबसे बड़ा पाप क्या है? इंसान के जीवन का सबसे बड़ा पाप कौन सा है? क्या पाप से इंसान बच सकता है? आओ संत महात्माओं, इसी ओर मंथन करेंगे। और ये ज़रूरी भी है, ये इंसान की आत्मिक कल्याण के लिए ज़रूरी भी है, ये भवसागर से पार करने के लिए ज़रूरी भी है कि उसे आत्मिक गुणों के बारे में नॉलेज होनी चाहिए, उसे पाप कर्मों के बारे में नॉलेज होनी चाहिए कि आखिर पाप और पुण्य क्या है। तो आओ संत महात्माओं, तो कोई तो कहता है झूठे मुख से हरि का भजन दे करना है पाप, कोई कहता है सुबह सवेरा नहाने से पहले जाप करना है पाप। आओ संत महात्माओं, दुनिया पाप पुण्य के चक्कर में उलझ गई, पाप किसको सार नहीं कहे अवतार बहरू बच गई, जिसने ये निरंकार को पहचान लिया और जान लिया। आओ संत महात्माओं, बात पाप की चल रही है तो वेद शास्त्रों की ओर यदि चलें तो शास्त्र बता रहे हैं, एक तो होता वाणी का पाप, जो इंसान अपनी वाणी से किसी को भला बुरा कह देता है, किसी के प्रति गलत भावना बोल देता है, यानी क्रोध में आन करके कुछ भी ऐसे शब्द बोल देता है जो कि अच्छे नहीं होते। तो आओ संत महात्माओं कहते हैं एक वाणी का पाप भी है। यदि आपने वाणी से किसी को गलत यूज किया है, मिस यूज किया है वाणी का, तो वास्तव में ये भी एक पाप की गिनती में आता है। आओ संत महात्माओं, दूसरा होता है शरीर का पाप, यानी आप यदि किसी को शरीर से नुकसान पहुंचाते हैं, शरीर से क्षति पहुंचाते हैं, शरीर का आप दुरुपयोग करते हैं। अब वो दुरुपयोग चाहे भी किसी भी प्रकार का हो सकता है, शरीर का दुरुपयोग चाहे किसी भी तरीके का हो सकता है। आओ संत महात्माओं, यानी अपनी ताकत का इंसान को अहंकार करना, गुमान करना, किसी को सताना निर्मल को, या फिर किसी की मेड़ वगैरह ज़मीन हथियाना, या बहुत सारी ऐसी क्रियाकलाप जो शरीर से हो सकते हैं, या फिर जुआ खेलता है इंसान, तो ये सारे के सारे काम, चोरी करना, शराब पीना, ये सारे काम शरीर के हैं। तो आओ संत महात्माओं कहते हैं एक वाणी का पाप, दूसरा हो गया शरीर का पाप, लेकिन तीसरा भी पाप है जो कि ना जाने कितनी बार इंसान करता है, लेकिन वो चेतन ही नहीं हो पाता कि मैंने पाप किया है। आओ संत महात्माओं कह रहे हैं कि यदि तेरे मन में भी किसी के प्रति ऐसी बुराई का भाव पैदा हो गया, यानी उदाहरण के लिए यदि सोने पे किसी की नज़र पहुंच गई और सोना आपका नहीं है और आप चाहते हो कि गोल्ड की चैन मेरी होती या आभूषण मेरे पास होते और इसकी जो अटैची है मैं लेकर के जाऊंगा, आओ संत महात्मा इसके पास जो पैसा है मैं चीटरी से अपने पास कर लूँगा, तो ये जो मन में जो विकार है, ये जो स्त्री बहुत सुंदर है, मैं इस पर गलत नज़र डालूंगा। बहुत सारे ऐसे काम जो मन में विकार उत्पन्न होते हैं, जो हर पल मन इतने चंचल चलायमान है कि हर पल बदलता रहता है। आओ संत महात्माओं, तो फिर मन का पाप से कैसे बचें?
यानी अब मन का पाप तीसरे नंबर का है मानसिक पाप। तो आओ संत महात्माओं, ये पाप पुण्य के चक्कर में यदि उलझ के जीवन नष्ट हो जाता है तो हमें करना क्या है? कह रहे पापों से कैसे बचें, अपने आप को कैसे बचाना है। आओ संत महात्माओं, होता क्या है, जब एक घोड़ा देखते हैं और घोड़ा यदि उसके लगाम ना डाली जाए घोड़े के, तो जानते हैं आपको जो सवारी आप खा रहे हैं आपको खंती में डाल देगा, आपको तालाब में गिरा देगा, आपको ऐसे गर्त में लेकर के जाएगा, यानी आप उठ भी नहीं पाएंगे। आओ संत महात्माओं के मन को भी ऐसे बता रहे हैं, इतनी रफ्तार से ये मन चलता है, घोड़े से भी ज़्यादा इसकी रफ्तार है, हवा से भी ज़्यादा तेज़ है। तो मन में क्या करना है आपको, मन को जो है इस परमात्मा के समर्पण में लाना है। मन को परमात्मा का एहसास दिलाना है कि परमपिता परमात्मा ये चहु ओर है, जिधर देखता हूँ उधर तू ही तू है और हर समय जलवा तेरा हूबहू है। आपको ये एहसास दिलाना है ये परमात्मा सब ओर है, ये देख रहा है हमारे अच्छे बुरे कार्यों को। तो आओ संत महात्माओं, हमेशा जो भाषा मधुरता का प्रयोग करें, हमेशा दूसरों का यानी दोष ना देखें, औरों के गुनाह देखें मैंने जब अपना गुनाह मालूम ना था, ए नूरे हकीकत जलवा तेरा ए मेरे खुदा मालूम ना था। आओ संत महात्माओं, तलाश किया दुनिया में बहुत पर तेरा पता मालूम ना था। जब हम दूसरे को दोषों को देखते हैं और अपने के दोषों की ओर ध्यान नहीं देते, तो सबसे पहले बुरा जो देखन मैं चला, मुँह से बुरा ना कोई, जो तन झाँका आपने, अरे मुँह से बुरा ना कोई। आओ संत महात्माओं, कबीरदास जी कह रहे हैं दूसरे में बुराई देखने मैं चला था, लेकिन मैंने अपने अंदर टटोली तो मेरे अंदर तो बुराई बुराई भरी पड़ी है, मेरी बिसीज है। तो हमें अपनी एक एक करके बुराइयों को निकाल देना है। आओ संत महात्माओं, जितने बार आप कपड़ा साफ कर करके धोते हैं इतना साफ होता चला जाता है। ठीक इसी प्रकार से मन से जितनी ये बुराइयां हैं, नफरत की, वैर की, चुगली की, हिंसा की, ये सब निकाल के फेंक देनी है। और अपने आप को क्या करना, जीरो मान लेना, क्योंकि परमात्मा भी जीरो है। आओ संत महात्मा सब कुछ करते हुए भी कुछ नहीं करता, निर्गुण निरंकार है। आप भी सब कुछ करते हुए भी परमात्मा को सौंप देते हैं कि करण घरामन हार तो सब कुछ तेरे पाप पास, मेरे प्रभु अच्छा कर रहे हैं तो आप कर रहे हैं सच्चे पातशाह। और यदि बुरा हो रहा तो शरीर से आप ऐसी कृपा करें कि शरीर से कुछ भी ऐसा बुरा ना हो। आप ऐसी कृपा कीजिए शरीर से बुरा ना हो, मन में अच्छाई अच्छाई अच्छी बातें आएँ, मन में अच्छे विचार आएँ, दूसरों के प्रति हमारे मन में जो है दया की भावना प्रकट हो। तो संत महात्माओं सेवा सत्संग सुमरण लगातार करते रहिए और बाकी दतार पे सब छोड़ दीजिए।